हेले दोस्तों मैं सौनिका और आज मैं आपको बताऊंगी कि किसी लड़की को बॉर्फिम बनाने की जरूरत क्यों होती है तो आज के वीडियो से टापिक पे है और इस वीडियो को बनाने का मेंन मोटिव है था कि आप यह जान पाओ कि जब कोई लड़की बॉर्फिम बनाती है या फिर किसी लड़की को पसंद करती है तो उन्हीं बॉर्फिम बनाने की या रिलेशिशिप में आने की जरूरत होती क्यों है तो इसलिए चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बेल एकन दो लिए तो आई वीडियो स्टाट करते हैं तो सबसे पहले जि यह चीज़ें करने में ज्यादर इंट्रस्ट आता हैं ठीक है प्यार मुहबबत की बाते करना ठीक इसी तरह से कुछ लड़कें भी ऐसी होती है जो अपनी इस इच्छा को पूरा करने के लिए पार्टनर के साथ में रोमेंस करने के लिए रिलेशिशिप में आना पसंद कर हैं क्योंकि दोस्तों देखो मोस्ति लड़कियों को ना शौपिंग करना घूमना फिरना या मौज मस्ति करना कितना ज्यादा अच्छा लगता है यह चीज़ हर लड़की को पसंद होती है चाहिए वो मिडल क्लास से बिलॉंग क्यों ना करते हो लेकिन उनके शौक काफे ज आना चाहते हैं ताकि रिलेशन्शिप में आने के बाद उनका लाइफ स्टाइल थोड़ा सा अच्छा बन सके इसके लाव अगली जो चीज़ है वह है प्यार और करें उनकी केर करें बेश्क वो अपनी तरब से पार्टनों को एफ़र्ट ना दिखाए या अपना प्यार न प्यार चाहिए होता है उन्हें अपनी लाइफ में एक ऐसे इंसन चाहिए होता है जो हमेशा उन्हें प्यार दिखाए या प्यार जता है या उनकी केर करता रहें ठीक है एक तरह से आप यह कह सकते हो कि जारते लड़कियों को आटेंशन मिलना या जड़के की तरफ से ऐसा response मिलना कि वो उन्हें प्यार दिखाई या प्यार उनकी केर करें यह चीज अची लगती है और इसी जरूरत को पूरा करने के लिए जारते लड़कियां जो हैं बॉर्फर्म बनाती है या उन्हें बॉर्फर्म बनाने की जरूरत महसूस होती है इसके लवा अगली जो चीज है जिसके बॉर्फर्म बनाती है वह दिखावा करने के लिए जो आजकल की टाइम में बहुत ही जादा हर इंसान में पाई जाते हैं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो रियल रहते हैं बट जारता लोग दिखावे पर जीते हैं ठीक है और इसी में खा वह भी रिलेशन्शिप में आएं या फिर वह भी उस तिस्टे को एक्स्पिरियंस करें कि बॉर्फर्म होने के बाद कैसा लगता है या पर रिलेशन्शिप में आने के बाद कैसे चीज़े बदलती हैं रिलेशन्शिप में एक्स्पिरियंस लेने के लिए भी कुछ लड़ के साथ लेंगे